दोस्तों, शारदीय नवरात्रि 2024 के शुभ मुहूर्त की जानकारी के लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में हम शारदीय नवरात्रि के संपूर्ण मुहूर्त, कलश स्थापना का समय, कितने व्रत रखने हैं, नवरात्रि का समापन कब होगा और व्रत कब खोलना है, सभी जानकारियां साझा करेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि नवरात्रि कब से कब तक होगी तो इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। कन्या पूजन कब करना है, सभी महत्वपूर्ण बातें और मुहूर्त भी इस वीडियो में शामिल हैं। आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो बेझिझक कमेंट में पूछें, हमें खुशी होगी जवाब देने में। आपके अपने चैनल धर्म कथाएं में आपका स्वागत है। मां भगवती दुर्गा की कृपा सदैव आप और आपके परिवार पर बनी रहे। आज की वीडियो में हम शारदीय नवरात्रि के बारे में विस्तार से बात करेंगे, जो कि आश्विन मास के शुक्ल पक्ष में आती है। चलिए जानते हैं कि यह कब से प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त होगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक लाइक जरूर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में माता रानी का जयकारा लगाते हुए जय माता रानी अवश्य लिखें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। शारदीय नवरात्रि 2024 शुभ मुहूर्त, महत्व और मान्यताएं। शारदीय नवरात्रि हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण पर्व है, जिसे पूरे भारत में बड़े हर्षोल्लास और श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। इस पावन पर्व के दौरान मां दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्रि का अर्थ है नौ रातें और इस पर्व को विशेष रूप से देवी शक्ति की आराधना के लिए समर्पित किया गया है। यह पर्व आश्विन माह में शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से नवमी तक मनाया जाता है। 2024 में शारदीय नवरात्रि 3 अक्टूबर से प्रारंभ होकर 12 अक्टूबर तक चलेगी। इस लेख में हम शारदीय नवरात्रि के शुभ मुहूर्त, महत्व, मान्यताएं और इससे जुड़ी परंपराओं पर विस्तृत चर्चा करेंगे। शारदीय नवरात्रि 2024 शुभ मुहूर्त। नवरात्रि में हर दिन का एक विशेष महत्व होता है और हर दिन मां दुर्गा के एक अलग रूप की पूजा की जाती है। सही समय पर पूजा करना अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है ताकि देवी की कृपा प्राप्त हो सके। आइए शारदीय नवरात्रि 2024 के महत्वपूर्ण तिथियों और शुभ मुहूर्तों पर एक नजर डालते हैं। प्रथम दिन 3 अक्टूबर 2024 गुरुवार, घट स्थापना। घट स्थापना का समय सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट तक। इस दिन मां शैलपुत्री की पूजा होती है। शैलपुत्री पर्वतराज हिमालय की पुत्री हैं और उन्हें नारी शक्ति का प्रतीक माना जाता है। द्वितीय दिन 4 अक्टूबर 2024 शुक्रवार, मां ब्रह्मचारिणी पूजा। इस दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। मां ब्रह्मचारिणी तपस्या और साधना की देवी हैं। तृतीय दिन 5 अक्टूबर 2024 शनिवार, मां चंद्रघंटा पूजा। इस दिन मां चंद्रघंटा की पूजा होती है। मां चंद्रघंटा शौर्य और साहस का प्रतीक मानी जाती हैं। चतुर्थ दिन 6 अक्टूबर 2024 शनिवार, 2024 रविवार। मां कूष्मांडा पूजा। मां कूष्मांडा को सृजन की देवी माना जाता है। उनका पूजन जीवन में नई ऊर्जा और सकारात्मकता लाता है। पंचमी दिन 7 अक्टूबर 2024 सोमवार। स्कंद माता पूजा। इस दिन मां स्कंद माता की पूजा की जाती है। वह प्रेम, ममता और करुणा की प्रतीक हैं। षष्ठी दिन 8 अक्टूबर 2024 मंगलवार। मां कात्यायनी पूजा। मां कात्यायनी को युद्ध की देवी माना जाता है। उनका पूजन नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए किया जाता है। सप्तमी दिन 9 अक्टूबर 2024 बुधवार। मां कालरात्रि पूजा। मां कालरात्रि का पूजन बुरी आत्माओं और नकारात्मक शक्तियों से बचाव के लिए किया जाता है। नवमी दिन 11 अक्टूबर 2024 शुक्रवार। मां महागौरी पूजा। इस दिन मां महागौरी की पूजा होती है। वह पवित्रता और शुद्धता की देवी हैं। दशमी दिन 12 अक्टूबर 2024 शनिवार। मां महागौरी पूजा। इस दिन मां महागौरी की पूजा होती है। वह पवित्रता और शुद्धता की देवी हैं। 2024 शुक्रवार। मां सिद्धिदात्री पूजा। मां सिद्धिदात्री सभी सिद्धियों की दात्री मानी जाती हैं। उनकी पूजा से जीवन में सफलता प्राप्त होती है। विजयदशमी 12 अक्टूबर 2024 शनिवार। दशहरा। इस दिन रावण के वध की कथा का स्मरण किया जाता है। विजयदशमी शक्ति और धर्म की विजय का प्रतीक है। प्रण शारदीय नवरात्रि का महत्व। नवरात्रि का विशेष महत्व है क्योंकि यह पर्व देवी दुर्गा की पूजा से जुड़ा है, जिन्हें शक्ति, समृद्धि और रक्षा की देवी माना जाता है। नवरात्रि का पर्व आध्यात्मिक जागरण, आत्म संयम और साधना का पर्व है। इस पर्व के दौरान उपासक अपने मन, शरीर और आत्मा को पवित्र करने के लिए व्रत रखते हैं और मां दुर्गा की आराधना करते हैं। नवरात्रि का एक और महत्वपूर्ण पहलू यह है कि यह प्रकृति के बदलते मौसम के साथ मेल खाता है। शारदीय नवरात्रि शरद ऋतु की शुरुआत में होती है, जो प्रकृति के नवसृजन का समय होता है। इस समय व्रत रखने से शरीर को नए मौसम के अनुरूप ढालने में मदद मिलती है। नवरात्रि के दौरान विशेष रूप से दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाता है। इसमें देवी दुर्गा की महिमा और उनकी लीलाओं का वर्णन है। यह पाठ जीवन में सकारात्मकता और सुरक्षा का अनुभव कराता है।
ग्यारह, शारदीय नवरात्रि की मान्यताएं। नवरात्रि से जुड़ी कई पौराणिक मान्यताएं और कथाएं हैं जो इस पर्व को विशेष बनाती हैं। देवी दुर्गा की शक्ति के प्रति सम्मान और आस्था की भावना इन कथाओं में झलकती है। एक, महिषासुर वध। शारदीय नवरात्रि का सबसे प्रसिद्ध पौराणिक संदर्भ महिषासुर के वध से जुड़ा है। महिषासुर एक राक्षस था जिसने ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त किया कि वह किसी भी पुरुष या देवता द्वारा मारा नहीं जा सकता। उसने इस वरदान का दुरुपयोग किया और त्रिलोक पर आतंक मचाया। तब सभी देवताओं ने अपनी शक्तियों को मिलाकर मां दुर्गा का आह्वान किया। देवी दुर्गा ने महिषासुर से नौ दिनों तक युद्ध किया और दसवें दिन उसे वध कर दिया। इस विजय का प्रतीक ही दशहरा है। टू, रामायण से जुड़ी कथा। एक अन्य मान्यता के अनुसार भगवान श्री राम ने रावण से युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए नवरात्रि के दौरान मां दुर्गा की उपासना की थी। उन्होंने देवी दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए एक सौ आठ कमल के फूल अर्पित किए थे। इस उपासना के बाद ही श्री राम ने रावण का वध किया। इसीलिए दशहरा को अच्छाई की बुराई पर विजय के रूप में मनाया जाता है। थ्री, आध्यात्मिक महत्व। नवरात्रि का आध्यात्मिक महत्व भी बहुत गहरा है। नौ दिनों तक चलने वाला यह पर्व साधकों के लिए आत्मशुद्धि और ध्यान का समय होता है। नवरात्रि के दौरान व्रत रखना और साधना करना आत्मिक उन्नति का मार्ग प्रशस्त करता है। मासा नवरात्रि व्रत और पूजा विधि। शारदीय नवरात्रि में व्रत रखने और पूजा करने की परंपरा अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दौरान भक्तगण मां दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए कई नियमों का पालन करते हैं। अरारातनाता व्रत के नियम। एक, घटस्थापना। नवरात्रि के पहले दिन घटस्थापना की जाती है, जिसे बहुत ही शुभ कार्य माना जाता है। घटस्थापना के लिए कलश स्थापित किया जाता है, जिसमें जल भरकर उसके ऊपर नारियल और आम के पत्तों से सजावट की जाती है। दो, व्रत का पालन। भक्तगण नवरात्रि के दौरान उपवास रखते हैं। कुछ लोग पूरे नौ दिनों का व्रत रखते हैं, जबकि कुछ लोग केवल अष्टमी या नवमी के दिन उपवास करते हैं। व्रत के दौरान फलाहार करने का प्रावधान होता है। व्रत रखने से आत्मसंयम और तप की भावना विकसित होती है। तीन, कन्या पूजन। अष्टमी या नवमी के दिन कन्या पूजन का विशेष महत्व होता है। इस दिन नौ कन्याओं को भोजन कराया जाता है और उन्हें देवी दुर्गा के नौ रूपों का प्रतीक माना जाता है। कन्या पूजन से माता दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है। चोर, दुर्गा सप्तशती का पाठ। नवरात्रि के दौरान दुर्गा सप्तशती का पाठ करना अत्यंत शुभ माना जाता है। इसमें देवी के विभिन्न रूपों और उनके द्वारा किए गए कार्यों का विस्तार से वर्णन है। फाइव, व्रत का पारण। नवमी के दिन व्रत का पारण किया जाता है। पारण का अर्थ है व्रत का समापन।
इस दिन विशेष रूप से मां दुर्गा की आराधना की जाती है और हवन भी किया जाता है। अर्गास नवरात्रि के दौरान खानपान और विशेष भोजन। नवरात्रि के दौरान उपवास रखने वाले भक्त विशेष प्रकार का भोजन करते हैं, जिसे व्रत का भोजन कहा जाता है। व्रत के भोजन में अनाज और लहसुन प्याज का उपयोग नहीं किया जाता है। यहाँ कुछ सामान्य व्रत के व्यंजनों का उल्लेख किया। नवरात्रि के दौरान क्या काम करने चाहिए और क्या नहीं करने चाहिए, एक विस्तृत मार्गदर्शिका। नवरात्रि देवी दुर्गा की आराधना का पर्व 9 दिनों तक चलने वाला महत्वपूर्ण हिंदू त्योहार है। इस दौरान देवी के 9 रूपों की पूजा की जाती है और भक्तों के लिए विशेष धार्मिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक गतिविधियों का पालन आवश्यक होता है। नवरात्रि का समय साधना, शुद्ध और आत्मनिरीक्षण का समय होता है। इस दौरान कई धार्मिक परंपराएं और नियम हैं जिनका पालन करने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मकता को बढ़ावा मिलता है। आइए नवरात्रि के दौरान उन महत्वपूर्ण कार्यों और नियमों पर एक नजर डालते हैं जो इस पर्व के सही तरीके से पालन में सहायक होते हैं। आर वन नवरात्रि के दौरान करने योग्य कार्य। आजाबरवामन एक घटस्थापना, कलश स्थापना। नवरात्रि के पहले दिन घटस्थापना की जाती है, जिसे अत्यंत शुभ और महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है। घटस्थापना शुभ मुहूर्त में करने से देवी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। एक मिट्टी के पात्र में जौ बोए जाते हैं और उसके ऊपर एक जल से भरा कलश रखा जाता है। कलश के ऊपर नारियल रखा जाता है और आम के पत्तों से सजाया जाता है। यह कलश देवी दुर्गा का प्रतीक माना जाता है और इसे 9 दिनों तक विधिपूर्वक पूजा जाता है। के 9 रूपों की पूजा। नवरात्रि के 9 दिनों में मां दुर्गा के अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। हर दिन एक विशेष देवी की आराधना की जाती है। पहले दिन शैलपुत्री, दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी, तीसरे दिन चंद्रघंटा, चौथे दिन कूष्मांडा, पांचवें दिन स्कंदमाता, छठे दिन कात्यायनी, सातवें दिन कालरात्रि, आठवें दिन महागौरी, नौवें दिन सिद्धिदात्री। हर देवी के साथ एक विशेष रंग, मंत्र और प्रसाद होता है जिसे पूजा में शामिल करना चाहिए। अगाजा तीन व्रत रखना। नवरात्रि में व्रत रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। व्रत आत्मशुद्धि, संयम और भक्ति का प्रतीक है। भक्तगण 9 दिनों तक पूर्ण उपवास रखते हैं, जबकि कुछ लोग केवल अष्टमी और नवमी के दिन व्रत रखते हैं। व्रत के दौरान फलाहार, साबूदाना, सिंघाड़े का आटा और सेंधा नमक का प्रयोग किया जाता है। व्रत रखने से आत्मसंयम का विकास होता है और व्यक्ति के मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
4. कन्या पूजन। नवमी के दिन कन्या पूजन का विशेष महत्व होता है। इस दिन 9 कन्याओं को आमंत्रित कर उन्हें भोजन कराया जाता है। कन्याओं को देवी दुर्गा के 9 रूपों का प्रतीक माना जाता है। कन्या पूजन से मां दुर्गा प्रसन्न होती हैं और भक्तों को उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। कन्याओं को भोजन के साथ साथ वस्त्र, चूड़ियां और दक्षिणा भी दी जाती है। एंडंडा पांच। दुर्गा सप्तशती का पाठ। नवरात्रि के दौरान दुर्गा सप्तशती का पाठ करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह ग्रंथ देवी दुर्गा के महात्म्य और उनके द्वारा राक्षसों के विनाश का वर्णन करता है। दुर्गा सप्तशती के पाठ से घर में सुख, समृद्धि और शांति का वास होता है। इसका पाठ सुबह या शाम के समय किया जा सकता है। इसे पाठ करने से मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और जीवन में उन्नति होती है। अड़शा छह। नवरात्रि की कथा सुनना और सुनाना। नवरात्रि के दौरान मां दुर्गा की कथाओं का श्रवण और चर्चा करना अत्यंत शुभ माना जाता है। इससे भक्ति भाव में वृद्धि होती है और मां दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। इस अवधि में भक्तों को धार्मिक और पौराणिक कथाओं का श्रवण करना चाहिए ताकि उनका मन और मस्तिष्क पवित्र रहे। 7. घर और पूजा स्थान की शुद्धि। नवरात्रि के दौरान घर और पूजा स्थल की शुद्धता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। प्रतिदिन घर की साफ सफाई करनी चाहिए और पूजा स्थल को गंगा जल से शुद्ध करना चाहिए। नकारात्मक ऊर्जा से बचने के लिए घर में कपूर जलाएं और धूप दें। अगरास आठ आठ। मंत्र जाप और ध्यान। नवरात्रि में मंत्र जाप और ध्यान करने से आंतरिक शांति और सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। ए यू एम दूम दुर्गा यही नमः मंत्र का जाप करना अत्यंत शुभ माना जाता है। ध्यान और साधना के माध्यम से व्यक्ति आत्मिक शांति और मानसिक स्थिरता प्राप्त करता है। तो से नवरात्रि के दौरान न करने योग्य कार्य छोड़ा पड़ी। एक, मांसाहार और नशे का सेवन वर्जित है। नवरात्रि के दौरान मांसाहार, शराब, तंबाकू और अन्य नशीले पदार्थों का सेवन पूर्ण रूप से वर्जित माना जाता है। यह 9 दिन आत्मशुद्धि और संयम के लिए होते हैं, इसलिए इन पदार्थों से दूर रहना चाहिए। मांसाहार और नशे से मानसिक और शारीरिक शुद्धि में बाधा उत्पन्न होती है, इसलिए इसे त्यागना आवश्यक है। अर्जाछे आजा दो, बाल और नाखून काटने से बचें। नवरात्रि के दौरान बाल कटवाना, नाखून काटना और शेविंग करना वर्जित माना जाता है। इन कार्यों को अशुद्धता के रूप में देखा जाता है और इस अवधि में शारीरिक शुद्धता बनाए रखना आवश्यक होता है। यदि संभव हो तो इस समय कोई भी बाहरी शारीरिक साज सज्जा से जुड़ा कार्य नहीं करना चाहिए। अरबोड गाटू तीन, विवाह या शुभ कार्य से परहेज करें। नवरात्रि के दौरान विवाह, गृह प्रवेश या अन्य शुभ कार्यों को करने से बचना चाहिए। यह समय विशेष रूप से साधना और पूजा का है, इसलिए भौतिक जीवन से जुड़े कार्यों को इस समय टालना चाहिए। नवरात्रि के बाद ही इन कार्यों का आयोजन करना शुभ माना जाता है।
4. प्याज और लहसुन का सेवन न करें। नवरात्रि के दौरान प्याज, लहसुन और अन्य तामसिक भोजन का सेवन वर्जित है। प्याज और लहसुन को तामसिक भोजन माना जाता है, जो शरीर में नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। इस समय शुद्ध और सात्विक भोजन का ही सेवन करना चाहिए ताकि शरीर और मन की शुद्धि बनी रहे। 5. झूठ बोलने और गुस्से से बचें। नवरात्रि के दौरान झूठ बोलना, गुस्सा करना और दूसरों को नुकसान पहुंचाना वर्जित होता है। यह समय आध्यात्मिक उन्नति और आत्मसंयम का होता है, इसलिए गुस्से, देर रात तक जागने से बचें। झूठ बोलने और गुस्से से मानसिक शांति भंग होती है और देवी का आशीर्वाद प्राप्त नहीं हो पाता। अडाओ 6. देर रात तक जागने से बचें। नवरात्रि के दौरान देर रात तक जागना और आलस्य करना अनुचित माना जाता है। पूजा के लिए सुबह जल्दी उठना शुभ होता है, इसलिए रात को जल्दी सोना चाहिए ताकि ऊर्जा और स्फूर्ति बनी रहे। रात में अधिक देर तक जागने से शरीर और मन थकान महसूस करते हैं, जिससे पूजा में मन नहीं लगता। सात, नकारात्मक विचारों से दूर रहें। नवरात्रि के दौरान नकारात्मक सोच, द्वेष, ईर्ष्या और गलत भावनाओं से बचना चाहिए। इस समय को सकारात्मकता और आत्मनिरीक्षण के लिए समर्पित करना चाहिए। नकारात्मक विचारों से दूर रहकर ध्यान, साधना और भक्ति में मन लगाना चाहिए। 8. व्रत के दौरान अनुचित आचरण से बचें। व्रत के दौरान संयमित रहना आवश्यक होता है, इसीलिए अनुचित आचरण जैसे गपशप, बुरी बातें करना और अन्य बुरी आदतों से बचना चाहिए। व्रत का उद्देश्य आत्मसंयम और भक्ति को बढ़ावा देना होता है, इसलिए अनुचित आचरण से व्रत की पवित्रता भंग होती है। नवरात्रि के दौरान उपर्युक्त कार्यों और नियमों का पालन करके भक्तगण देवी दुर्गा की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। इस पावन समय में संयम, भक्ति और शुद्धता को जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए।